Good morning everyone. Today we read lesson 7 Staying Safe, page number 58. Sometimes while going to school you find a traffic jam on the road. जब भी आप स्कूल जाते हैं तो कभी ऐसा हुआ होगा कि आप जब स्कूल जा रहे हो तब रोड पर ट्रैफिक जाम लगा होगा। When you move a little ahead, you find that the jam is caused due to an accident between two vehicles. और जब आपने थोड़ा आगे बढ़ के उस जाम का कारण पता करने की कोशिश की होगी तो आपको पता चला होगा कि दो वाहनों के आपस में टकरा जाने से वह दुर्घटना हो गई है और इस दुर्घटना के कारण ही ये जाम लगा हुआ है। Accidents are any unforeseen mishappenings caused due to carelessness. दुर्घटनाएँ जो होती हैं वो अनअपेक्षित होती हैं और लापरवाही के कारण हो जाती हैं। They cause discomfort to the person directly affected and also to many other people around them. वे जो दुर्घटनाएँ होती हैं वे डायरेक्टली अफेक्ट करती हैं उन पर्सन्स को जो उस वाहनों में बैठे थे और आसपास उपस्थित या मौजूद पीपल्स को भी वो हार्म पहुंचा सकती हैं। Sometimes people get so severely hurt that they suffer throughout their life. और कभी-कभी ये दुर्घटनाएँ इतनी बड़ी होती हैं कि वो उन पीपल्स को बहुत हर्ट पहुंचाती हैं, ज़ख्मी कर देती हैं कि जिसका दर्द उन्हें पूरी लाइफ झेलना होता है। जैसे कि यदि दुर्घटना में आ, किसी पीपल का लेग टूट गया है ना, कोई बैडली हर्ट हो गया, तो उस चीज़ का दर्द उसे पूरी लाइफ झेलना होता है। Bingo's activity time. What will you suggest to these people to keep safe? आप नीचे जो क्वेश्चंस दिए गए हैं या जो पीपल्स के कारण दिए गए हैं कि वो क्या-क्या कर रहे हैं, उनको यदि आपको सेफ रहने के लिए सजेस्ट करना है तो आप क्या सजेशन देंगे? You find is crossing the main road without looking to the right और the left. यदि आपका कोई फ्रेंड रोड क्रॉस कर रहा है और बिना दाएं बाएं देखे हुए, तो आप उसको कैसे सजेस्ट करेंगे? Second, your puppy is running on the road while your brother is busy talking to his friend. यदि आपका पपी रोड पर दौड़ता हुआ जा रहा है और आपका जो भाई है वो अपने फ्रेंड के साथ बात करने में बिज़ी है, तो आप उसे क्या सजेशन देंगे? Third, your younger sister is playing in the kitchen near a burning gas stove. यदि आपकी छोटी बहन किचन में खेल रही है, वो भी जलते हुए स्टोव के पास, तो आप उसे क्या सजेस्ट करेंगे? We can avoid accidents by being extra careful and following safety rules at all places. हमें यदि दुर्घटनाओं से बचना है तो हमें एक्स्ट्रा केयरफुल रहना पड़ेगा, सावधानियाँ बरतनी पड़ेंगी और उस स्थान पर जो भी सेफ्टी रूल्स फॉलो होने हैं उन सेफ्टी रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा। तो I hope आप यही सजेशन देंगे इन लोगों को कि जो भी रूल्स हैं सेफ्टी के वो फॉलो करिए और एक्स्ट्रा केयरफुल रहिए। नेक्स्ट टॉपिक है सेफ्टी एट होम। हमें घर पे क्या सावधानी बरतनी है। Never put your fingers into plug point और touch any electrical appliance applicants sorry appliance with wet hands और विद वेयर फीट। आपको कभी भी विद्युत के जो उपकरण होते हैं उनको टच नहीं करना है, छूना नहीं है। जो खुले हुए प्लग पॉइंट्स होते हैं उनमें कभी फिंगर नहीं डालनी है। नंगे पैर आपको कभी भी उन विद्युत के उपकरणों को नहीं छूना है या फिर गीले हाथों से कभी नहीं छूना है। Also remember to stay away from open और लाइव इलेक्ट्रिक वायर्स और any equipment which is in contact with electric wires. आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जो खुले हुए और मेन लाइन के वायर्स होते हैं या फिर विद्युत के किसी भी उपकरणों को टच नहीं करना है जिसमें विद्युत धारा बहती है। Otherwise you may get an electric shock. यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको बिजली का झटका लग सकता है। नेक्स्ट देखिए page number 59। Be careful while walking on wet floors, never run on them. आपको गीले फर्श पर कभी भी चलना है तो सावधानी पूर्वक चलना है।
दौड़ना नहीं है। You might slip on the floor and get hurt. यदि आप ऐसा करेंगे तो आप स्लिप हो सकते हैं और आपको चोट लग सकती है। Do not leave your toys, bags, books or other things lying on the floor. आपको कभी भी फर्श पर अपने खिलौने, बैग, कॉपी, किताब या फिर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं छोड़ना है। You or someone else might trip over them and get hurt. क्योंकि यदि वहाँ से कोई गुज़र रहा है और उसके पैर में वो सारी चीज़ें पड़ी तो वह गिर सकता है और उसे चोट लग सकती है। हो सकता है वो आप ही हों। Keep away from fire. Playing with fire is dangerous. आग से हमेशा दूर रहना चाहिए। आग से खेलना खतरनाक हो सकता है। Do not play with sharp objects like knives, blades, needles, etc. You might hurt your finger. कभी भी धारदार चीज़ों से नहीं खेलना चाहिए, जैसे कि चाकू, ब्लेड या फिर सुई। हो सकता है वो आपकी फिंगर्स को हर्ट कर दें, आपको चोट लग सकती है। Do not run while climbing up and down the stairs. आपको सीढ़ियों पर कभी भी जंप करते हुए ऊपर नीचे नहीं जाना है। You might fall and injure yourself badly. आप गिर सकते हैं और आप बुरी तरीके से घायल हो सकते हैं। Do not take any medicine without your parents or doctor's advice. आपको कोई भी दवाई अपने माता-पिता या डॉक्टर की सलाह के बिना कभी नहीं खानी है। Do not touch any other chemical like phenyl or mosquito repellent lotion without your parents' permission. आपको कभी भी किसी भी रासायनिक पदार्थ, किसी भी केमिकल को टच नहीं करना है, जैसे कि आपके घर में मौजूद रहते हैं फिनाइल या मच्छर मारने का कोई लोशन या कोई भी ऐसी चीज़ टच नहीं करनी है। अपने माता-पिता की परमिशन के बिना, उनकी आज्ञा के बिना हमें कोई भी केमिकल टच नहीं करना है जिससे हमें हानि पहुंच सकती है। Remain where you are when the electricity goes at night. यदि रात में कभी भी जब लाइट चली जाती है, you might trip over the furniture and get hurt. तो आप यदि डायरेक्ट उठ जाते हैं या कहीं चलने की कोशिश करते हैं, जाने की कोशिश करते हैं, तो आप फर्नीचर से टकरा सकते हैं और आपको चोट लग सकती है। Wait till an elder lights elder lights a candle or a torch. तो आप इंतज़ार करिए, यदि आपके घर में बिजली चली जाती है तो आप इंतज़ार करिए कि आपके बड़े जब कैंडल जला दें या टॉर्च जला दें उसके बाद ही आप मूवमेंट करें। Okay, be cautious, never touch a person who is under an electric shock. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। यदि किसी को बिजली का झटका लग जाता है या वो किसी वायर में चिपका है तो आपको उसको कभी भी टच नहीं करना है, उस पर्सन को। Call for help immediately and ask your elders to switch off the mains. आपको तुरंत ही किसी को मदद के लिए पुकारना है, बुलाना है और अपने बड़ों से मेन स्विच ऑफ करने के लिए कहना है। Bingo's activity time. What will you suggest you these to these children to keep safe? Discuss in class. आप नीचे कुछ पिक्स में आपको कुछ बच्चों की शरारतें बताई गई हैं। यदि आपको उनको सजेस्ट करना है सेफ रहने के लिए तो आप क्या करेंगे? जैसे कि एक बच्चा फर्नीचर के ऊपर खड़ा होकर कुछ कंटेनर्स निकाल रहा है, ऐसा नहीं करना चाहिए बच्चों को, बड़ों की सलाह लेनी चाहिए, उनसे बोलना चाहिए। एक बच्चा स्टेयरकेस लगाकर, सीढ़ी लगाकर एक पेड़ पर चढ़ रहा है, ये भी गलत है, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। और एक बच्चा किचन में फुटबॉल खेल रहा है, जबकि ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। तो आप उनको सजेस्ट करिए और आपका आंसर क्या होगा? I hope यही आंसर होगा कि आप सेफ्टी से रहिए, ये सब चीज़ें ना करिए, है ना। जहाँ भी जिस प्लेस के सेफ्टी रूल्स हैं उनको फॉलो करिए। ओके।